Good evening guys, welcome back to another tech news. आज जैसे आपको पता है कि आज मैं स्टूडियो में नहीं हूँ, आज मैं आया हूँ मेरे मामा के घर, तो वहाँ से ये वीडियो मिल रहा है। तो क्वालिटी हो सकता है थोड़ा सा आपको अच्छा ना लगे, तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा, क्योंकि आ, मामा के घर बहुत दिन हो गया था मैं नहीं आया था। तो चलिए विदाउट एनी फर्दर डिले, मैं हूँ उत्सव फ्रॉम कोलकाता, आप देख रहे हो Utsab rocks. That being said, चलो शुरू करा जाए। लास्ट दिन के वीडियो में मैंने पोल में आपसे पूछा था कि आप कितने स्मार्टफोन यूज करते हो, तो वहां पर सतहत्तर परसेंट लोगों ने कहा एक, सोलह परसेंट ने कहा दो, दो परसेंट लोगों ने कहा तीन और तीन परसेंट लोगों ने कहा तीन से भी ज्यादा। और आज का पोल है, यहाँ पे नेटवर्क का हालत थोड़ा सा खराब है, तो ऊपर आई देने में आपको थोड़ा सा लेट हो सकता है मुझे, लेकिन आ, ये वीडियो अभी बाय the way मैं शाम को शूट करूँ, I don't know कब तक इस वीडियो को मैं लाइव कर पाऊंगा, you know कब तक अपलोड होगा फिर लाइव होगा। तो आज का पोल है कि अगर आपको फीचर फोन खरीदना है, ए, मतलब अगर फीचर फोन खरीदने के बारे में अगर आप सोचते हो तो आप कौन से ब्रांड को ज्यादा प्रेफर करोगे, जियो फोन को, नोकिया को, सैमसंग को या फिर लोकल ब्रांड को। ऊपर आई में अगर आपको आई, मतलब ऊपर में अगर आपको आई बटन मिलता है तो वहां पे कीजिएगा, या फिर नीचे कमेंट्स में जरूर से लिखिएगा। सबसे पहला न्यूज निकल के आता है रिलायंस जियो की तरफ से। रिलायंस जियो का Jio tv plus Reliance Jio ने लॉन्च किया है ये, लेकिन आपका जो स्मार्टफोन में आपको माई जियो में जो जियो टीवी मिलता है वो नहीं है, लेकिन उसके करीब है, क्योंकि ये स्पेशली आपका दिया गया है Reliance Jio giga fibre user के लिए, जो उनको फ्री में सेट टॉप बॉक्स दिया जा रहा है, उसमें आपको ये एप्लीकेशन मिलेगा और इसमें आपको live T V channels, T V shows, movies और भी बहुत सारे आपके ओ टी टी थिंग्स आप इससे एक्सपीरियंस कर पाओगे। तो ये बहुत ही जल्द रोल आउट होने वाला है। अगला अपडेट निकल के आता है मोटोरोला की तरफ से। मोटोरोला प्लान कर रहा है अपना फ्लैगशिप फोन लॉन्च करने के लिए M W C twenty twenty में। यहाँ पे दो फोन लॉन्च होगा। फोन का नाम है मोटोरोला वन ट्वेंटी ट्वेंटी एक होगा और Motorola one five G twenty twenty दूसरा फोन होगा। आ, आपका जो मोटोरोला वन ट्वेंटी ट्वेंटी होगा उस पर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर मिल जाएगा, सिक्स पॉइंट सेवन इंच का फुल एच डी डिस्प्ले होगा, नाइंटी हर्ट्ज का refresh rate, twelve G B up to twelve G B RAM, Android ten आपको इसमें मिलेगा, five one six nine M A H का बैटरी। और आपका जो मोटो वन फाइव जी वाला आपका जो स्मार्टफोन होगा उसमें आपको लेकिन क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सेवन सिक्सटी फाइव जी वाला प्रोसेसर इसमें आपको मिलेगा, six G B RAM, one twenty eight G B का स्टोरेज और four thousand six hundred sixty M A H का बैटरी मिलेगा। डेफिनेटली अगर ये लॉन्च होता है तो directly you know one plus के साथ इसका टक्कर आएगा, लेकिन प्राइस क्या देता है ये जरूर से चेक करना पड़ेगा। अगला अपडेट निकल के आता है नोकिया की तरफ से। नोकिया काम कर रहा है एक वेयर ओएस वाला एक स्मार्ट बैंड के ऊपर।
ये जो स्मार्ट बैंड है इसमें आपको ई सिम का फैसिलिटी भी रहेगा, यानी इसमें आप डायरेक्टली इसको ऐसे फ़ोन से आप कॉल्स कर पाते हो, रिसीव कर सकते हो, इस वॉच से आप डायरेक्टली कर सकते हो कोई भी स्मार्टफोन के बिना। और आ, ये आपका फ्यूचर, आपका जो नोकिया स्मार्टफोन होगा, इससे ये पता चला जैसे आपके स्मार्ट बैंड में ई सिम आ रहा है तो फ्यूचर नोकिया स्मार्टफोन में भी आपको ई सिम का फैसिलिटी देखने को मिल सकता है। अब ये कब लॉन्च होगा? ये लॉन्च करेगा Nokia M W C twenty twenty में। आ, इसके साथ नोकिया का और भी बहुत सारा स्मार्टफोन भी नोकिया वहां पे लॉन्च कर सकता है। अगला अपने निकल के आता है शाओमी का एक सिक्सटी फाइव what का फास्ट चार्जर शाओमी ने लॉन्च कर दिया है चाइना में। ये आपका आ, मतलब मल्टीपल चीज़ों को चार्ज कर सकता है, जिसपे आपका जैसे है आईफोन है, मैकबुक प्रो है, मैकबुक एयर है, आ, आपका विंडोज़ का भी जो लैपटॉप है उसको भी ये चार्ज कर सकता है। और ये डेफिनेटली ये होने से जैसे एप्पल के डिवाइसेस तो आपका स्मार्ट फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है, लेकिन बॉक्स में आपको फास्ट चार्जर नहीं मिलता है। तो ये शाओमी का अगर आप फास्ट चार्जर यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली एप्पल से तो काफ़ी सस्ते में आपका प्राइसेस में आपको ये मिल जाएगा। अगला अपडेट निकल के आता है सैमसंग की तरफ से। सैमसंग का ए फिफ्टी एस जो एक मिड रेंज का काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, उसमें आपको five thousand five hundred rupees का अभी डिस्काउंट मिल रहा है। मिलके आपका इसका प्राइस है seventeen thousand four hundred ninety nine. तो अगर आपको ये लेने के बारे में आप सोच रहे थे, प्राइस के बारे में थोड़ा सा आप you know हिचकिचा रहे थे, तो अभी आप इसको खरीद पाओगे क्योंकि काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है। अगला अपडेट निकल के आता है एयरटेल और जियो दोनों ने मिलके आ, उनका जो वाईफाई कॉलिंग का आपका फैसिलिटी है वो नोकिया के हैंडसेट पे उन्होंने दे दिया है। कौन से कौन से हैंडसेट इस पे आया है? नोकिया का nine pure view, Nokia eight Sirocco, Nokia eight point one, Nokia seven point two, Nokia seven point one, Nokia seven plus, Nokia six point two, Nokia six point one plus और नोकिया सिक्स पॉइंट वन में आपका जियो और एयरटेल का वाईफाई कॉलिंग फैसिलिटी मिलेगा। तो अगर आपके पास है तो सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिएगा अपने नोकिया का। अगला अपडेट निकल के आता है रियलमी का सी थ्री आज लॉन्च हो गया है। आ, ये आ, इंडिया में आपका मीडियाटेक हीलियो जी सेवेंटी के साथ लॉन्च हुआ है, अप टू फोर जीबी का रैम और इसका प्राइस स्टार्ट हो रहा है six thousand nine hundred ninety nine rupees से। Six point five two inch का आपको एच डी प्लस यहाँ पे डिस्प्ले मिल रहा है, तो काफी you know बड़ा फोन होने वाला है ये, मतलब है। Three G B, thirty two G B और four G B sixty four G B दो वेरिएंट है। ट्वेल्व मेगापिक्सल का आपका प्राइमरी सेंसर है, उसके साथ दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग आपका कैमरा है और एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। Five thousand एम ए एच का इसमें आपको बैटरी मिल जाएगा और three G B thirty two G B वाला आ, जो स्मार्टफोन होगा उसका प्राइस है six thousand nine hundred ninety nine और four G B sixty four G B का प्राइस है seven thousand nine hundred ninety nine. और रेडमी भी अपना रेडमी नाइन ए आपका लॉन्च करने चला है बहुत ही जल्द और ये आपका रेडमी का टू थाउजेंड ट्वेंटी का सबसे पहला स्मार्टफोन होने वाला है। अगला अपने निकल के आता है कि भारतीय एयरटेल की तरफ से हो सकता है आपको इन फ्यूचर जियो से मिल जाए, वोडाफोन आइडिया से मिल जाए, लेकिन भारतीय एयरटेल से हो सकता है आपको फाइव जी बिगिनिंग में दे, नहीं देखने को मिला, क्योंकि भारती एयरटेल ये कह दिया कि अगर ट्राई जो आपका फाइव जी का स्पेक्ट्रम का ऑप्शन होगा, अगर वहां पे प्राइसेस वो काफी ज्यादा रखेगा, जो इसके पहले कहा गया था कि गवर्नमेंट चाह रहा है कि ये स्पेक्ट्रम प्राइसेस थोड़ा बढ़ा के वहां से इनकम बढ़ाने के लिए, तो अगर वैसा कुछ किया जाता है तो भारती एयरटेल फाइव जी स्पेक्ट्रम के लिए बिड ही नहीं करेगा, वो फाइव जी के लिए जाएगा ही नहीं, अभी फोर जी के ऊपर ही सिर्फ काम करेगा। तो डेफिनेटली अगर you know prices ज़्यादा होगा तो फाइव जी देखने में थोड़ा देरी आएगा, लेकिन मुझे लगता है कि जो you know general users हैं उनके लिए फाइव जी आए नहीं आए में एट प्रेजेंट इतना कुछ डिफरेंस नहीं होगा, और फोर जी अगर और भी बेहतर होगा तो डेफिनेटली वो ज़्यादा बेहतर होगा नॉर्मल लोगों के लिए। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। अगला अपडेट आया है कि आज सुबह मैंने एक वीडियो दिया कि जियो फोन वन बंद होने चला है, क्योंकि उसका जो स्टॉक है अभी डिस्ट्रीब्यूटर एंड रिटेलर्स के पास, वो जो स्टॉक क्लियर होने के बाद फिर से जियो फोन और नहीं आएगा, और उसके जगह पे हो सकता है जियो फोन टू का प्राइसेस घट के उसको आप और अफोर्डेबल प्राइसेस में आपको मिल जाए, या फिर जियो अपना दूसरा ही कुछ हैंडसेट भी लॉन्च कर सकता है जैसे जियो फोन लाइट। तो डेफिनेटली क्या होगा ये तो देखना पड़ेगा। हाउएवर आपका क्या मतलब आपको क्या लगता है कि जियो क्या करने वाला है, जरूर से लिखिएगा। और अगला अपडेट निकल के आता है रियलमी की तरफ से। रियलमी का फ्लैगशिप एक स्मार्टफोन फाइव जी स्मार्टफोन का ग्लोबल लॉन्च होने वाला है आपका M W C twenty twenty में, तो डेफिनेटली उसके लिए हम वेट करेंगे कि क्या क्या स्पेसिफिकेशन देता है और प्राइसेस क्या रखता है। अगला अपडेट निकल के आता है रिलायंस जियो की तरफ से। रिलायंस जियो से आपको फ्री में लैपटॉप मिल सकता है, उसके साथ आपको मिल सकता है सैमसंग का ए टेन एस, आपका one G B data, five hundred M B data, two hundred fifty M B data, ये सब कुछ आपको फ्री में मिल सकता है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको हाँ हाँ कैडबरी, जो मेरा you know one of my favourite chocolate है, चॉकलेट ऐसे मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब मेरे फिगर से आप फिगर फिजिक्स से आपको पता चल ही रहा होगा कि चॉकलेट कितना चॉकलेट कितना मेरा फेवरेट है। नाक थोड़ा बंद है, काफ़ी ठंडा है यहाँ पे, मतलब कोलकाता से कंपेयर टू कोलकाता यहाँ पे काफ़ी ठंडा है। You can see के जैकेट वैकेट पहन के वीडियो बना रहा हूँ। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको कैडबरी का दस रुपया का एक पैक मिल रहा है, कैडबरी विश पैक। इस पे आपको एक एट डिजिट का कोड मिलेगा। इसको आप दो तरीके से रिडीम कर सकते हो। एक आप आपके जियो माई जियो में जाके, जियो कनेक्ट में जा, जियो एंगेज में जाके वहां से आपको दिखेगा कैडबरी विश पैक का, तो वहां पे जाके आपको कोड एंटर करना होगा। करने के बाद आपको एट यहाँ पे आठ you know titles दिखाया जाएगा, उसमें से किसी भी एक टाइटल को चूज करके आप इस इसके लिए पार्टिसिपेट कर सकते हो, या फिर आप one eight double zero eight eight nine और वन थाउजेंड ये नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। कॉल करके वहां पर भी सेम तरीके से आपको ये कोड देना है, आपको एक लिंक दिया जाएगा, उस लिंक पे जाके फिर सेम चीज कोड एंटर करना, आठ टाइटल्स में से किसी भी एक टाइटल को चूज करना, करके आप इसको अगर आप पार्टिसिपेट करोगे तो आप डेफिनेटली लेनोवो का लैपटॉप, सैमसंग का स्मार्टफोन्स और one G B fifty M B, two fifty M B और आपका दस मिनट का, बीस मिनट का, सौ मिनट का टॉक टाइम आपको फ्री में मिल सकता है। अगर आप चाहो तो इसको आप डोनेट भी कर सकते हो। तो अगर आप इसको डोनेट करोगे तो ये आपका एक जियो भी इस पैसे को एक एन जी ओ को डोनेट करेगा, जिससे डेफिनेटली काफ़ी लोगों का भला होगा। तो बस यही था इन्फॉर्मेशन दोस्तों। I am really sorry अगर आपको क्वालिटी काफ़ी अगर बुरा लग रहा है आज का, लेकिन अगले कुछ दिन के लिए, क्योंकि you know मामा बाड़ी काफ़ी मतलब मामा के घर बहुत दिन नहीं आया था, सभी लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे तो मैं आ गया हूँ। तो थोड़ा सा थोड़ा सा आप इसके लिए मुझे कंसिडर कीजिएगा। जैसे ही मैं घर वापस जाता हूँ आपको फिर से एकदम चमचमाता अच्छा ऑडियो अच्छा वीडियो वाला क्वालिटी मिलेगा। अभी ये जो वीडियो शूट हो रहा है ये आपका वन प्लस सेवेंटी का फ्रंट कैमरे से शूट हो रहा है। दोस्तों thank you so much watching, I love you. चलो बाय, जय हिंद।